Tons and tons of paragraph read करने में किसी को भी मतलब नहीं है। Hey medics, this Apeksha, I am third year BHMS student and welcome back to my channel Medic Nxt. तो जैसे कि बहुत सारे लोगों के अभी टर्मिनल एग्जाम शुरू होने वाले हैं या फिर किसी किसी के भी हो भी गए होंगे या फिर आगे होने वाले होंगे, तो आपको ऐसा टॉपिक जो हेल्प कर सकता है उस पर आज वीडियो बनाते हैं, that is Paper Representation. तो let's start the video. तो Paper Representation को हम लोग इन पांच पॉइंट्स में डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है क्वालिटी अबव क्वांटिटी। अब मुझे बताओ कि एक आंसर शीट है जिसमें बहुत सारा डेटा लिखा है, पैराग्राफ भर भर के लिखा हुआ है, और दूसरा एक आंसर शीट है जिसमें डेटा अच्छे से कैटेगराइज किया गया है टेबुलर फॉर्म में, फ्लो चार्ट्स के फॉर्म में। तो आपको पर्सनली कौन सा आंसर शीट लगेगा? Obviously second one, right? So rather than writing tons of paragraphs, go for writing flow charts, tabular form और इवन डायग्राम्स। हमेशा फोकस करो कि आप आपके पेपर को अच्छा रिप्रेजेंट करें, उसमें फ्लो चार्ट्स बनाए, डायग्राम्स बनाए, टेबल्स बनाए। मतलब इन शॉर्ट आप ऐसा फोकस करो कि आपका पेपर देखने के बाद टीचर को खुशी होनी चाहिए, ना कि उनका मूड ज्यादा बिगड़ जाना चाहिए। Next thing is handwriting. No matter आपकी हैंडराइटिंग आज तक कैसी भी रही हो, बट आप एग्जाम में थोड़ा सा आपका पेपर नीट दिखने के लिए हैंडराइटिंग अच्छी तो निकाल ही सकते हैं। Next is highlight important points. Her answer के बाद लाइन ड्रॉ करने के बदले फोकस करो कि आप आपके आंसर में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको हाईलाइट करें। लाइक सपोज आपके आंसर में कोई वैल्यूज है या फिर डेटा या फिर कोई भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है तो आप उसको अंडरलाइन करें ताकि एग्जामिनर को आपके एफर्ट्स दिखे कि नहीं, ये बच्चे ने सच में पढ़ाई की है और इन्हें सच में कुछ आता है, बस ऐसे लिखने के लिए पेपर नहीं लिखा है। नेक्स्ट है diagrams. Draw diagrams wherever you need, because diagrams not only make your paper look good, but अगर आपको कोई आंसर नहीं भी आ रहा है और अगर आपने सिर्फ उसका डायग्राम भी लिख दिया तो भी आपको मार्क्स मिलते हैं। ये यूजुअली एनाटॉमी में ज़्यादा हेल्पफुल होता है, because अगर सपोज आप, अ, एक्सिला का आंसर लिख रहे हो तो अगर आपको उसके रिलेशंस नहीं याद आ रहे और अगर आपको उसका डायग्राम याद आ रहा है तो आप वहीं पर उसके रिलेशंस डायग्राम में से देखकर लिख सकते हो। और अगर आपके diagram up to the point होगी with each and every labelling वगैरह, मतलब सिर्फ अगर आप डायग्राम भी लिख रहे होगे तो भी आपको अच्छे खासे मार्क्स मिल जाते हैं। Next is change your approach. The first and foremost thing is you should change your approach towards the teacher who is checking your paper, because half of the लोग तो यही सोचते, सोच कर जाते हैं कि कुछ भी लिख दूंगा तो मार्क्स मिल जाएंगे। देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। टेक्निकली देखा जाए तो वो एज में हमसे बड़े होते हैं। लाइक like, सीधे से बात देखा जाए तो उनका हाफ ऑफ the career उन्होंने पेपर वगैरह चेक करने में निकाल दिया है, तो उनको पता होता है कि किस आंसर में क्या डेटा होना चाहिए, किस आंसर में कैसा Representation होना चाहिए। So don't try to fool them कि कुछ भी लिख कर आओगा तो चलेगा। पेपर उनका नहीं है, पेपर आप लोगों का है। आप उन पर ऐसा नहीं कर रहे हो कि आप कुछ भी लिख कर आ रहे हो तो आप मार्क्स दे देंगे। याद रखना कि वो आपका एग्जाम है, आपको पास होना है इसके लिए। और अगर आपको पास होना है तो आप ठीक है मीडियम रेंज का लिखकर भी मतलब मॉडरेट पेपर भी लिख सकते हो, बट अगर आपको डिस्टिंक्शन में आना है तो मेक श्योर कि आपका Representation अच्छा हो। आपके tons and tons of paragraphs read करने में किसी को भी मतलब नहीं है, बट अगर आपका Representation अच्छा रहा, अगर आपका पहला इंप्रेशन अच्छा पड़ गया तो ऑब्वियसली एग्जामिनर का मूड भी अच्छा होता है आगे के पेपर चेक करने में, और वो मार्क्स भी अच्छे दे देते हैं फिर आपको। So this was about today's video. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो do like, share, comment and subscribe and I see you guys in next video. और हाँ, आपको नोटिफाई कर दूं कि मैंने कल ही टेलीग्राम पर रेस्पिरेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल दिए हैं, अगर आपको चेक करने हैं so you can check out on my Telegram group.